नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे inovexia जो कि willowood की आती है इसके बारे में। इसकी हम पूरी डिटेल जानेंगे, क्या इसके अंदर केमिकल दिया गया है, किस तरीके से काम करता है, क्या डोज इसका दिया गया है और क्या प्राइस दिया गया है और कैसे इसको हम डाल सकते हैं और कौन-कौन सी फसल में डाल सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके अंदर केमिकल कंटेंट क्या दिया गया है, तो इसके अंदर इमिडाक्लोप्रिड छः परसेंट दिया गया है। उसी के साथ में लेमडा साइलोथ्रिन दिया गया है जो कि चार परसेंट एस एल फॉर्म में दिया गया है। एस एल फॉर्म जो होता है वो सॉल्यूबल इन लिक्विड, मतलब एक केमिकल को लिक्विड में सॉल्यूबल किया गया है जो कि पारदर्शी आपको दिखाई देगा। inovexia की अगर हम बात करें तो ये पेटेंटिक प्रोडक्ट है willowood का, मतलब इन्होंने इसका पेटेंट करके रखा है, अदर कोई कंपनी से हम बना नहीं सकती ऐसा वो कहती है। और इसके अंदर जो केमिकल दिए गए हैं ये दोनों ही पुराने ही केमिकल है, लेकिन कॉम्बिनेशन करके ये दस परसेंट एस एल फॉर्म में बना हुआ है। अगर हम इसके काम करने की तरीके की बात करें तो ये कॉन्टैक्ट और स्टोमक एक्शन दोनों ही तरीके से काम करता है और दोनों ही केमिकल इस स्टाइल में ही वर्किंग करते हैं। अगर हम बात करें इसके काम करने के तरीके में, तो अगर कोई भी इल्ली को या फिर फ्लाई को या एचपीएम को या हॉपर को अगर लगती है तो ये उसे टच करते ही मार देती है। और अगर कभी ऐसा होता है कि उसने खा लिया तो खाने के कुछ समय बाद उसके पेट में जाके उसे ब्लॉक करके वहाँ से ख़त्म करती है। तो ये दो तरीके से काम करती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब सबसे पहले बात हम करते हैं कि ये किन किन चीज़ों को ख़त्म कर सकती है, मतलब किन किन चीज़ों का ये सफाया करती है। तो इसके अंदर इमिडाक्लोप्रिड दिया गया है, आपको पता है ये किस चीज़ में स्पेशलिस्ट है। अगर हम बात करें इसकी तो ये अफेट्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, जैसेड के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, थ्रिप्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, उसी के साथ कुछ हद तक वाइट फ्लाई को भी कंट्रोल करता है। और अगर आपके यहाँ दीमक की समस्या है तो उसमें भी आप इमिडाक्लोप्रिड का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए इन चीज़ों में आप inovexia को डाल सकते हैं। अब दूसरी हम बात करें तो जो लेमडा साइलोथ्रिन है ये स्टेम फ्लाई के लिए, सेमी लूपर्स के लिए, थ्रिप्स के लिए और वॉलब्रॉम के लिए काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो इस तरीके से हम देखें तो ये दोनों केमिकल के कॉम्बिनेशन करा है तो काफ़ी ज़्यादा रेंज इसकी बढ़ जाती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रकार के कीड़ों को कंट्रोल कर लेता है और काफ़ी रिजल्ट आपको ज़्यादा मिलते हैं। अगर हम बात करें कि इसने लेवल क्लेम किस चीज़ों पे लिया है तो इसने चार चीज़ों को बताया है, बाकी अदर को छुपा के रखा है। तो उसके अंदर हम देखें तो इन्होंने स्टेम बोरर के लिए लिया है, प्लांट हॉपर के लिए लिया है, हाइस्पा बग जो आते हैं उनके लिए लिया है, और एक और जो बग्स की फैमिली है जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके लिए लिया है। ये धान में काफ़ी ज़्यादा लगता है, जब बाली की स्टेज आ जाती है तो ये दाने को काट काट कर नीचे फेंकता है, तो इनके कंट्रोल के लिए इन्होंने इसका लेवल क्लेम लिया है। वैसे अगर देखा जाए तो इन्होंने इसका धान पर लेवल क्लेम लिया है, लेकिन लगभग आप सभी फसलों के ऊपर इसे डाल सकते हैं और आपको रिजल्ट जो है वो बहुत ही अच्छे मिलेंगे।
अगर हम इसके डोसेज की बात करें तो 120 ml प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और वहीं अगर हम बात करें तो इसकी जो 250 ml की पैकिंग है, इसका जो प्राइस दिया गया है हमारे मार्केट में जो है पाँच सौ तीस रुपये दिया गया है। अब वैसा देखा जाए तो ये पहले अलग पैकिंग में आता था, मतलब पुरानी पैकिंग जो थी वो कुछ अलग स्टाइल की थी और अब जो है नई पैकिंग में कर दिया है, तो ये प्रोडक्ट काफ़ी शानदार दिखता है। अगर रिज़ल्ट की बात करें तो फील्ड पर हमने अभी तक इसका रिज़ल्ट ऑब्जर्व नहीं किया है। मैंने इस बार इस प्रोडक्ट को लेके आया हूँ, आपके सामने जो वीडियो दिख रही है इसमें मैंने ये प्रोडक्ट को लेके आया हूँ। आने वाले समय में इसका फील्ड में टेस्ट करूँगा, अगर मेरे को अच्छा रिजल्ट मिलता है तो आपको उसका भी मैं आपको बताऊँगा कि किस प्रकार इसने मुझे रिजल्ट दिया है। बाकी दोनों केमिकल के कॉम्बिनेशन को अगर हम बात करें तो दोनों के कॉम्बिनेशन से मुझे तो लगता है कि रिजल्ट जो है वो काफ़ी अच्छे आएंगे। अगर आपके क्षेत्र में आपको वाइट फ्लाई दिखती है, स्टेम फ्लाई दिखती है, सेमी लूपर दिखती है, लीफ माइनर दिखता है, लीफ फोल्डर दिखता है, एच पी एम दिखता है, बी एच पी दिखते हैं, मतलब वाइट प्लांट हॉपर्स दिखते हैं या प्लांट हॉपर दिखते हैं, तो आप इन सब में इसे डाल सकते हैं और आपको रिजल्ट जो है वो ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। उसी के साथ आप थ्रिप्स में, अफिड्स में और वाइट फ्लाई में, जैसे जैसिड में, सब में डाल सकते हैं। मतलब आपको कोई कोई सी भी समस्या दिख रही है, जैसे गेहूं में अगर आती है कि आपको अफिड्स दिखाई दे रहे हैं, गेहूं में अगर आपको दिखता है कि टर्माइट्स दिख रही है, मतलब दीमक दिख रही है, तो आप उसमें डाल सकते हैं। अगर आपको फसल में स्टेम फ्लाई का प्रकोप दिख रहा है, उड़द अभी चल रही है उसके अंदर आप देख सकते हैं कि स्टेम फ्लाई का प्रकोप अभी चल रहा था, तो आप उसमें डाल सकते हैं। सेमी लूपर्स अगर दिखती है आपको ज़्यादा मात्रा में तो भी आप इसका उपयोग एज अ कॉन्टैक्ट पॉइजन कर सकते हैं। तो ये एक बहुत तरी-, अच्छे तरीके का केमिकल कॉम्बिनेशन बनाया है जो कि willowood का दिया गया है। तो अब हम इसकी डिटेल देखेंगे फील्ड के ऊपर और मैं आपको रिव्यू उसका ज़रूर बताऊंगा। तो यही सब कुछ है inovexia जो कि willowood का आता है इसके बारे में।